Hi guys, science Sumer academy से साइंस एजुकेटर। साथियों, हम लोग साइंस का सीरीज़ पढ़ रहे हैं जिसमें कि हम लोगों ने टॉपिक हम लोग हम लोगों का चल रहा है nutrition and digestion. Nutrition and digestion में दो पार्ट हो चुका है, ये नेक्स्ट पार्ट डाइजेशन का हम लोग देखेंगे, ठीक है। आइए अब हम लोग देखते हैं इसमें जो अब आ, आगे जो हम लोगों को पढ़ना है, हम लोगों ने बकल कैविटी पढ़ लिया है और स्टमक पढ़ लिया, आमाशय पढ़ लिया। अब थर्ड पॉइंट जो है क्या है, छोटी आंत, स्मॉल इंटेस्टाइन, ठीक है। स्मॉल इंटेस्टाइन क्या होती है, इसके बारे में हम लोग अभी डिटेल स्टडी करेंगे, ठीक है साथियों। तो आइए देखते हैं छोटी आंत। साथियों एक्चुअली इसकी लंबाई कितनी होती है या यह लगभग कितना लंबा होता है, छः मीटर। हालांकि साथियों अगर हम टोटल अगर आंत की लंबाई यानी इंटेस्टाइन की लंबाई टोटल अगर लंबाई देखेंगे तो वो लगभग हमारी होती है, छोटा आंत की लंबाई कितनी, लगभग सात मीटर के आसपास, ठीक है साथियों। लेकिन अब उसमें हमारी जो जो हमारी इंटेस्टाइन है ये लगभग बटी होती है कि इसमें दो दो में बटी होती है, एक छोटी आंत और एक बड़ी आंत, ठीक है, small intestine and large intestine. तो जो टोटल लंबाई होती है वो साढ़े सात मीटर के आसपास, कभी कभी सात मीटर, कहीं कहीं साढ़े सात मीटर देता है बुक में। तो जिसमें कि छोटी आंत की लंबाई कितनी होती है वो छः मीटर होती है, ठीक है, लंबी तथा 2.5 सेंटीमीटर मोटी है ना, ढाई सेंटीमीटर मोटी होती मोटी होती है। इसमें मुख्यतः तीन भाग होते हैं और जो बचा भाग होता है वो हो जाता है बड़ी आंत का, ठीक है। अब छोटी आंत को हम फर्दर कंटिन्यू किसमें पार्ट में डिवाइड करते हैं, तीन पार्ट में, जिसको क्या बोलते हैं, duodenum, jejunum and ileum. English में नाम हो गया, हिंदी में इसको बोलते हैं ग्रहणी डेडुनम को, और जेजुनम को बोलते हैं मध्यांत्र, व इलियम को बोलते हैं शेषांत्र, ठीक है। छोटी आंत को तीन पार्ट में हम स्टडी करते हैं ताकि काफ़ी हम लोगों को कन्वीनियंट हो जाता है, सुविधाजनक हो जाता है इसका स्टडी करने में, ठीक है। तो अब हम लोग छोटी आंत के बारे में आज डिटेल स्टडी करेंगे। डाइजेशन में इसका क्या रोल है, कौन कौन से इसमें हार्मोन्स यहाँ से सिक्रेट होते हैं, कौन कौन से एंजाइम सॉरी एंजाइम सिक्रेट होती हैं, हार्मोन्स कौन कौन से कंट्रोल करता है इसको, ठीक है। तो हम लोग इसको डिटेल स्टडी करते हैं, आइए शुरू करते हैं। तो साथियों क्या है कि जैसे मैंने बता दिया कि डुओडेनम, जेजुनम और इलियम तीन पार्ट में बेसिकली ये बटा होता है, ठीक है। और ये क्या होता है जो हमारा, अब इसमें छोटी आंत के बारे में अब हम लोग पहला देख लेते हैं कि जो डिओडिनम होता है वो क्या होता है, वो सी के आकार का होता है, ठीक है ना। जैसे सॉरी जैसे ही ईसोफेगस से जब नीचे आप आगे बढ़ेंगे तो जैसे ही आमाशय मिलेगा, आमाशय के बाद से क्या होता है हमारा ये तीनों पार्ट शुरू हो जाते हैं, ड्यूोडेनम, जेजुनम एंड इलियम। अब देखिए इसमें क्या है, इसमें बहुत से सूक्ष्मांकुरों यानी जिसको कि माइक्रोविलाई या विलाई भी बोलते हैं, होते हैं किसमें, इसमें मतलब छोटी आंत में, ठीक है, जो कि पोषक तत्वों के अवशोषण के लिए बने होते हैं। अगला पॉइंट क्या है, भोजन का। साथियों मैंने इसको पॉइंट वाइज कर दिया है, ठीक है, तो इसको ताकि कहीं कहीं आपको को रिलेट करने में थोड़ी सी असुविधा लगेगा कि कोई मीन्स कनेक्शन नहीं बन रहा है वर्डों का, तो क्योंकि मैंने इसको बुलेट पॉइंट कर दिया है ना, तो इसको थोड़ा सा ईजी हो जाएगा पढ़ने में, ठीक है। नहीं तो एक पैसेज टाइप्स हो जाता है, कई बार उसको थोड़ा सा अंडरस्टैंडिंग में प्रॉब्लम होती है। भोजन का पाचन तथा पचे हुए पदार्थों का अवशोषण मुख्यतः छोटी आंत में ही होता है, ठीक है।
आगे क्या है, लार तथा जठर रस का लाइपेज एंजाइम कुछ सरल वसाओं अर्थात ट्राइग्लिसराइड्स को वसी अम्ल एवं मोनोग्लिसराइड्स में तोड़ता है, ठीक है। और जठर रस का पेप्सिन एंजाइम प्रोटीन्स को छोटे छोटे पेप्टाइड्स में तोड़ता है। पेप्सिन एंजाइम किसको तो, किसका डाइजेशन करता है, प्रोटीन्स का, और किसमें करता है, पेप्टाइड्स में तोड़ता है, ठीक है ना। इसमें पेप्टाइड्स बांड होते हैं, उसको तो, उसको ब्रेक करके जो है पेप्टाइड में कन्वर्ट करता है। छोटी आंत में मुख्यतः तीन पाचक रसों की भूमिका होती है, कौन कौन सी, pancreatic juice, bile juice and intestinal juice, ठीक है। अब हम छोटी आंत को इसको स्टडी पर्पज से, स्टडी पॉइंट ऑफ व्यू से तीन पार्ट में हम बांट करके पढ़ेंगे। पैंक्रियाटिक जूस जिसे अग्न्याशयी रस बोलते हैं, पित्त बोलते हैं बाइल को, और इंटेस्टाइनल जूस को आंत्रीय रस बोलते हैं, ठीक है। अब हम आइए इसको देख लेते हैं कि क्या है अग्न्याशयी रस, ठीक है। तो साथियों क्या है, पैंक्रियाटिक जूस के बारे में देखते हैं। मेन इन छोटी आंत में मेन जो इंपॉर्टेंट रोल है वो है पैंक्रियाटिक जूस का और बाइल का, ठीक है, पित्त रस का। अब देखते हैं अग्न्याशयी रस क्या है। औसतन 1.2 टू 1.5 लीटर प्रतिदिन हमारी ग्रहणी में मुक्त होता है। क्या बाय जो अग्न्याशयी रस जो है पैंक्रियाटिक जूस हमारी छोटी आंत में लगभग इतना लीटर डेली ये मुक्त होता है, यानी सिक्रेट होता है। यह इसका मीडियम कैसा होता है, क्षारीय यानी अल्कलाई होता है, यानी 7.5 से ज़्यादा होगा। पीएच वैल्यू किसी की इसकी कितनी होती है, 7.5 टू 8.3। पीएच समझते हैं साथियों, किसी विलयन का वो एसिडिक नेचर का है या क्षारीय नेचर का है, ठीक है, या न्यूट्रल है। न्यूट्रल क्या होता है, जब किसी विलयन का किसी भी सोल्यूशन का पीएच वैल्यू 7 होता है। अब पीएच क्या होती है, जब मैं केमिस्ट्री के लेक्चर लूंगा उसमें आपको डिटेल में बताऊंगा कि पीएच वैल्यू क्या होती है। Number of the hydrogen ions availability के बेस पे हम उसके पीएच वैल्यू को मीन्स मेजर करते हैं, ठीक है। तो क्या है कि इसकी यहाँ पे जो पैंक्रियाटिक जूस का जो मीडियम होता है वो क्या होता है, अल्कलाई होता है, क्षारीय होता है, ठीक है, 7.5 टू 8.3, ठीक है। 7 से ऊपर जाएगा तो अल्कलाई हो जाता है, 7 से नीचे रहेगा तो एसिडिक हो जाता है, और 7 तक रहेगा 7.0 तो वो विलयन क्या होता है, न्यूट्रल होता है, उदासीन होता है। जैसे पानी का पीएच क्या होता है, 7 होता है, इसलिए उसको पीने में हमको ना तो क्षार ना तो एसिडिक लगता है, ना तो अल्कलाई लगता है, ना तो क्षारीय ना तो आ, वो अम्लीय, ठीक है। अब हम समुद्र का पानी जब हम कभी कभी टेस्ट करते हैं तो क्या होता है, वो क्षारीय होता है, उसमें किसमें साल्ट की मात्रा ज़्यादा होती है, उसकी पीएच वैल्यू कितनी होती है, सेवन सेवन से ज़्यादा होती है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं क्या है। इसे एक पूर्ण पाचक रस कहा जाता है, किसको, पैंक्रियाटिक जूस को, क्योंकि यह सभी दीर्घ पोषक पदार्थ, दीर्घ पोषक मैंने बताया था मैक्रो न्यूट्रिएंट्स दो पार्ट में होते हैं, मैक्रो और माइक्रो। माइक्रो में जिसमें कि हमने न्यूट्रिएंट पोषक देख लिया था, मैंने पढ़ा इसके इसी सीरीज में, न्यूट्रिशन एंड डाइजेशन सीरीज में हमने काफ़ी डिटेल में उसको आपको बताया है कि माइक्रो न्यूट्रिएंट्स क्या होते हैं। माइक्रो में क्या होता है, कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन्स, लिपिड्स, है ना, न्यूक्लिक एसिड, ये सब क्या है, मैक्रो दीर्घ पोषक पदार्थ हैं, ठीक है, को पचाने वाले एंजाइम होते हैं किसमें, पैंक्रियाटिक जूस में। अब देखिए क्या है, जैसे अग्नाशयी या पैंक्रियाटिक एमाइलेज, या इसको एमाइलोपेप्सिन भी बोलते हैं, एमाइलोप्सिन, ठीक है। ये क्या करता है, जो अग्नाशयी एमाइलेज है ये स्टार्च को, एक हमारी तो टाइलिन हमारे मुंह में भी एमाइलेज निकलता है, ठीक है ना, जो किसको, स्टार्च को माल्टोज में कन्वर्ट करता है, ठीक है ना।
तो यहाँ क्या करता है, जो अग्न्याशयी एमाइलेज है, पैंक्रियाटिक एमाइलेज क्या करता है, ये देखिए स्टार्च का फार्मूला है, ठीक है, C six H ten O five, ये ट्वाइस है, इसको जब आप ओपन करेंगे तो टू टू से सभी मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये सी ट्वेल्व हो जाएगा, एच एच क्या हो क्या हो जाएगा, टेन हो जाएगा, ट्वेंटी हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा, टेन हो जाएगा, plus N H two O, N मतलब नंबर ऑफ द क्या वेरिएबल्स यानी नंबर ऑफ वाटर मॉलिक्यूल्स, ठीक है। एमाइलेज की प्रेजेंस में क्या होता है, ये किसमें कन्वर्ट हो जाता है, माल्टोज में, ठीक है ना, ये माल्टोज का फार्मूला है। तो स्टार्च को एमाइलेज किसमें ब्रेक करता है, माल्टोज में। आगे देखते हैं पैंक्रियाटिक लाइपेज क्या होता है। पैंक्रियाटिक लाइपेज क्या होता है साथियों, यह भोजन की 90 से 95% लिपिड्स का पाचन करके किसमें, मोनोग्लिसराइड्स एवं फैटी एसिड्स में बदल देता है, ठीक है ना। किसको पचाता है, लिपिड्स को। ये ध्यान रखना है कि आपको साथियों यही यहीं से एग्जाम्स पूछे जाते हैं कि एमाइलेज किसका डाइज पाचन करता है, किसको ब्रेक करता है, लिपिड्स का कौन, लिपिड्स किसकी किस एंजाइम की उपस्थिति में पचता है, ठीक है ना, डाइजेस्ट होता है। तो यही याद रखना है। तो किसकी लिपिड्स को कौन पचाता है, कौन, पैंक्रियाटिक लाइपेज, ठीक है। तो क्या होता है इसमें, फैटी एसिड्स में बदल देता है। इसमें कॉलिपेज नामक क्या होता है, प्रोटीन सहायता करता है, किसमें, लिपिड्स के पाचन में, किसका, पैंक्रियाटिक लाइपेज में। आगे क्या है, पैंक्रियाटिक एस्टरेज, एस्टर जो होते हैं, एस्टर बॉन्ड ग्रुप, ये केमिस्ट्री का एस्टर ग्रुप होता है, ये केमिकल नेचर का भी होता है, केमिकल नेचर। तो क्या होता है, पैंक्रियाटिक जो एस्टरेज होते हैं भोजन में कोलेस्ट्रॉल को एस्टर में बदल देते हैं। जो हमारी भोजन में, खाने में हम जो कोलेस्ट्रॉल ज़्यादा लेते हैं तो उसको वो ब्रेक करके किसमें, एस्टर में कन्वर्ट कर देता है, ठीक है। आगे देखते हैं क्या है नेक्स्ट है इसमें, पैंक्रियाटिक एस्टरेज हो गया। अब क्या है, इंडोपेप्टिडेज, ठीक है, इंडोपेप्टिडेज, इसका क्या काम है, अभी सब पैंक्रियाटिक जूस में हम लोग पढ़ रहे हैं साथियों, पैंक्रियाटिक जूस में, ठीक है ना, अग्न्याशयी रस में। Proteolytic enzyme trypsin and chymotrypsin जटिल प्रोटीन्स तथा पेप्टोन्स एवं बड़ी बड़ी पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाओं को छोटी छोटी पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाओं में विखंडित करता है। कौन, एंडोपेप्टिडेज, ठीक है ना, किसको, ट्रिप्सिन एंड काइमोट्रिप्सिन, ये दो, ये सब एंजाइम्स हैं, प्रोटियोलिटिक एंजाइम, ठीक है। प्रोटीन्स को किसमें, पेप्टोन्स में, और पॉलीपेप्टाइड्स को किसमें, छोटी छोटी पॉलीपेप्टाइड में ब्रेक करता है। आगे क्या है, न्यूक्लियस देख लीजिए। न्यूक्लियस क्या है, इसके नाम से पता चल रहा है कि न्यूक्लियस किस पे काम करेगा, न्यूक्लिक एसिड पे काम करेगा। तो न्यूक्लियस क्या होता है, ये न्यूक्लिक एसिड, न्यूक्लिक एसिड दो होते हैं हमारी बॉडी में, बताया काफ़ी कईयों बार रिपीट हो चुका है लेक्चर में, ठीक है, DNA and RNA, deoxyribose nucleic acid and ribonucleic acid, ठीक है। तो क्या करता है ये न्यूक्लिक एसिड को पचाने हेतु डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिएज। साथियों मैंने शायद आपको बताया कि नहीं लेक्चर में, आप ध्यान दीजिएगा, जब किसी, किसी वर्ड के लास्ट में आपको ये, ये चीज़ मिलता है, A S E, A S E, ase, अगर एज आता है ना तो 99% केसेस में क्या होता है, वो एक एंजाइम होता है। जब किसी वर्ड के लेटर, लास्ट लेटर जो थ्री लेटर्स होंगे, अगर वो ए एस ई है, एज, तो वो क्या होते हैं, वो एंजाइम होते हैं। जैसे देखिए डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिएज, राइबोन्यूक्लिएज, राइबोन्यूक्लिक एसिड्स होते हैं, लेकिन यहाँ न्यूक्लियस है, तो क्या करेगा, तथा राइबोन्यूक्लियस, देखिए यहाँ पर भी एज है एंजाइम, ये हो गया enzyme deoxyribonuclease and ribonuclease enzyme इन अमीनो अम्लों को किसको, इसी डीएनए और आरएनए को किसमें ब्रेक करते हैं, न्यूक्लियोटाइड्स और अम्लों को न्यूक्लियोटाइड्स। अब न्यूक्लियोटाइड्स क्या होते हैं, पॉलीन्यूक्लियोटाइड्स तो डीएनए होते हैं, तो न्यूक्लियोटाइड्स को किसमें ब्रेक करता है, न्यूक्लियोसाइड प्लस फॉस्फेट में तोड़ता है, ठीक है, ये दोनों एंजाइम डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियस एंड राइबोन्यूक्लियस, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, तो ये साथियों हमारे कितने पॉइंट्स हो गए इसमें, पाँच पॉइंट हो गए, किसमें, पैंक्रियाटिक जूस में। कौन कौन से मैंने बताया पाँच पॉइंट्स, पहला तो बताया था क्या एमाइलेज, दूसरा क्या लाइपेज, तीसरा एस्टरेज। एमाइलेज किसका करता है, स्टार्च का मंड में, लाइपेज किसका, लिपिड्स का किसमें, किसमें, प्रोटीन्स में एंड फैटी सॉरी ग्लिसराइड्स में एंड फैटी एसिड्स में, ठीक है। एस्टरेज क्या करता है, कोलेस्ट्रॉल को एस्टर में बदलता है। फोर्थ क्या हो गया, पेप्टिडेज, किसमें क्या करता है ये, प्रोटीन्स को किसमें, पेप्टोन्स में प्लस पॉलीपेप्टाइड्स को किसमें, छोटी छोटी पॉलीपेप्टाइड्स में पैक करता है। और न्यूक्लियस क्या करता है, जो न्यूक्लिक एसिड्स होती हैं उनको न्यूक्लियोसाइड एंड किसमें, फॉस्फेट में ब्रेक करता है, ठीक है। ये क्लियर हो गया। अब हम लोग देखते हैं बाइल, सेकंड पार्ट क्या है इसमें, इसमें छोटी आंत में कौन सा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, क्या है, पित्त यानी बाइल। अब हम देखते हैं बाइल क्या है साथियों, यहाँ से भी क्वेश्चंस बहुत पूछा जाता है बाइल से रिलेटेड, ठीक है, एग्जाम्स में। आइए देखते हैं इसका क्या है। इसको भी मैंने जितने भी पॉइंट्स बन सकते हैं पूरा पॉइंट आउट पॉइंट आउट करने का मैंने कोशिश किया है, तो देखते हैं ये क्या है। यह यह हरे पीले या हरे नीले रंग का क्षारी, इसकी पीएच वैल्यू भी कितनी होती है, seven point six to eight point six क्षारी तरल होता है, ठीक है। अच्छा <coughs> सॉरी, ये चीज़ तो आप जानेंगे ना कि इंटेस्टाइन, ये आपको मेजरली मेजरली जानना होगा कि जो छोटी आंत का जो पीएच, जो उसका पीएच मीडियम होता है, ठीक है, वो पीएच मीडियम उसका क्या होता है, क्षारी होता है। और हमारी जो आंत का पीएच मीडियम होता है वो एसिडिक होता है। ये आप मोटी मोटा जानते रहिए, ये जानना जरूरी है। यहाँ से भी कभी कोई क्वेश्चन पूछता है कि हमारी आमाशय का उसका उसकी वो कैसी होती है, उसका माध्यम कैसा होता है, अम्लीय होता है क्षारीय होता है, छोटी आंत में क्या माध्यम कैसा होता है, अम्लीय होता है क्षारीय होता है, तो ये आप जानते रहिए। पैंक्रियाटिक जूस का भी पीएच वैल्यू क्षारी था, इसका भी क्षारी है, ठीक है। आगे क्या है, मनुष्य में प्रतिदिन लगभग 800 से लेकर के 1000 एम एल, ठीक है, यानी 1 लीटर हो गया, पित्त का स्रावण होता है, ठीक है, डेली। पित्ताशय से पित्त ग्रहणी में मुक्त होता है। अब ये भी ध्यान रखना है, ये भी क्वेश्चन सीधे पूछ लिया जाता है कि पित्ताशय से पित्त जो है कहाँ सिक्रेट किया जाता है, ठीक है। मैंने इसको अभी एक टेबल वाइज फॉर्म में, टेबल के फॉर्म में मैंने इसको बनाया कि कौन कौन सी एंजाइम कहाँ से सिक्रेट होती है और कहाँ पे वर्क करती है, कहाँ पे सिक्रेट की जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे ध्यान रखिए कि पित्ताशय से पित्त किसमें, ग्रहणी में यानी ड्यूडेनम में सिक्रेट की जाती है, ठीक है। इसमें कोई पाचक एंजाइम नहीं होता है, ये भी आपको ध्यान रखना है कि हमारी पेप्ट बाइल जूस में क्या होता है, इसमें कोई पाचक एंजाइम नहीं होता है, ठीक है ना, किसमें, बाइल जूस में यानी पित्त में। यह लिपिड्स के पाचन एवं अवशोषण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। देखिए हमारे पित्त में कोई पाचक एंजाइम तो नहीं पाया जाता, लेकिन फिर भी यह किसके आ, पाचन में? लिपिड्स के पाचन में और अवशोषण में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, जिसका बाइल सिक्रीशन सही नहीं होगा, नॉर्मल नहीं होगा, उसको लिपिड्स को डाइजेस्ट करने में बहुत इशू होगा, वो ठीक से नहीं उसका उसमें लिपिड्स को सही से नहीं पचा पाएगा उसकी बॉडी, ठीक है। आगे क्या है, बाइल पिगमेंट। बाइल पिगमेंट में देख लेते हैं, दो तरह की बाइल पिगमेंट होती है, पित्तरंगा होता है क्या, बिलिरुबिन एंड बिलीवर्डिन, ठीक है। अब इसको हम डिटेल में बताएंगे आगे कि क्या होता है, इसी की वजह से क्या होता है, हमारे ब्लड का कलर जो है, जब जॉन्डिस के केस में क्या होता है, जब जिसकी कुछ पीलिया हो जाता है तो क्या होता है, ये बिलिरुबिन और बिलीवर्डिन हमारे ब्लड में काफी मात्रा में इसका लेवल बढ़ जाता है, ठीक है। तो हमारे ब्लड का कलर कैसा एलोई सा होने लगता है, ऊपर जिसको बोलते हैं पीलिया, हमारे आंखों के रंग में, नाखूनों में ये सब पीले पीले अंश जैसे आ, आ, आने लगते हैं, ठीक है। आगे क्या है, यह एच सी एल के प्रभाव को समाप्त करके काइम को क्षारी बनाता है ताकि तथा बैक्टीरिया को नष्ट करके काइम को सड़ने से बचाता है। बात समझ में आ गई। हमने बताया ना कि आमाशय से निकल करके छोटी आंत में काइम पहुंचता है। काइम क्या है, अर्ध अर्धपचा भोजन है, ठीक है, लुगदी वाला जैसा, ठीक है। तो आमाशय का एसिडिक होता है नेचर, तो उसकी एसिडिक उसकी एसिडिटी को, अम्लीयता को खत्म करके क्या करता है, क्षारी बना देता है, और जिसमें बैक्टीरिया अगर कोई होते हैं जो हानिकारक बैक्टीरिया होते हैं उनको नष्ट करके क्या करता है, भोजन को सड़ने से बचाता है। कौन, बाइल। आगे क्या है, यह वसा का इमल्सिफिकेशन करता है। इमल्सिफिकेशन क्या जानते हैं क्या होता है? इमल्सिफिकेशन क्या होता है, जो लिपिड होते हैं, जो बड़े बड़े ड्रॉपलेट्स होते हैं, उनको ब्रेक करके तो तोड़ करके छोटे छोटे ड्रॉपलेट्स में तोड़ना, ठीक है ना, उनको इमल्सिफिकेशन कहते हैं। इमल्सिफिकेशन मतलब क्या होता है कि दो चीज़ों को जब आप मिक्स करते हैं, जैसे पानी और तेल को मिलाएं तो वो इमल्सीफाई नहीं होंगे, ठीक है ना, लेकिन उनके अणु को छोटे छोटे अणु में तोड़ा जा सकता है, ठीक है, इसको इमल्सिफिकेशन बोलते हैं। आगे क्या है, विटामिन ए डी ई के के अवशोषण के लिए पित्त लवण क्या होता है, बहुत आवश्यक होता है। आगे क्या है, पित्त रंगा यानी कि जो बाइल पिगमेंट है जिसमें कि कौन सा, बिलिरुबिन उत्सर्जी पदार्थ होते हैं, और यह अस्थि मज्जा, बोन मैरो, स्प्लीन, प्लीहा, लसिका लिम्फ गांठों में तथा जिगर यानी लीवर में हीमोग्लोबिन के विखंडन से बन करके रक्त में मुक्त होती है, जिसे जिगर यानी लीवर कोशिकाएं रक्त से लेकर पित्त के जरिए बाहर कर देती हैं, ठीक है। इसी के कारण पित्त पीला या हरा होता है। बात समझ आ गई? आप समझ आई पित्त क्यों पीला हो या हरा होता है? होता क्या है कि उसमें जो हमारी ये सब देखिए कहाँ कहाँ से, बोन मैरो में, प्लीहा में, लसिका गांठों में, लिम्फ नोड्स में और लीवर में क्या होता है, हीमोग्लोबिन जब टूटता है तो उसके जो हीमोग्लोबिन के टूटने से जो उसका वेस्ट मटेरियल बचा हुआ है वो क्या करता है, रक्त में मुक्त हो जाती हैं, ठीक है। जिसे क्या करता है, हमारी जो लीवर होती है, लीवर जो की जो सेल्स होती है वो क्या करती हैं, रक्त से इसको एब्जॉर्ब कर लेती है। किसको, जो हीमोग्लोबिन के जो ब्रेक्ड पार्ट है, जो वेस्ट मटेरियल है, इनको एब्जॉर्ब करके क्या करती हैं, इनको ये पित्त के जरिए बाहर निकालती हैं। तो उसको एब्जॉर्ब करती है तो ये किस कलर का हो जाता है, चूंकि बिलिरुबिन और बिलीवर्डिन उसमें होता है तो इसकी वजह से इसका रंग कैसा होता है, पीला हो जाता है, ठीक है। अब आइए आगे देखते हैं, पीलिया रोग देख लेते हैं, इसी पे क्या होता है, जॉन्डिस जिसको बोलते हैं। रेटिकुलो एंडोएपिथेलियमी उत्तकों जिसको तिल्ली, अस्थि मज्जा, लसिका गांठों एटसेट्रा में लाल रुधिराणुओं के विखंडन की दर क्या होती है, अत्यधिक बढ़ जाती है। यानी कि हमारी जो जो ये लिम्फ गांठें हैं, बोन मैरो हैं, इस तो इसमें क्या होता है, हमारी जो आरबीसीज होती हैं, रेड ब्लड कार्पसल्स होती हैं, ये क्या होता है, इनका विखंडन यानी बहुत तेजी से टूटने लगती हैं और बड़ी संख्या में क्या होता है, बड़ी संख्या में यकृत कोशिकाओं को, यकृत कोशिकाओं के क्षतिग्रस्त हो जाने या पित्ताशयों से पित्त वाहिनी में पित्त का मार्ग अवरुद्ध हो जाने, पित्ताशय से जो पित्त, जो पित्त वाहिनियाँ होती हैं, जो बाइल डक्ट होती हैं, उनका अगर वो वहाँ से बाइल सिक्रीट होकर के नहीं आ पा रहा है, अगर वो किसी तरह से उनका जो डक्ट यानी नली, जो बाइल जो पित्त नली है, अगर वो अवरुद्ध हो गई मतलब उसमें कोई रुकावट होगी, ठीक है। तो क्या होता है, अवरुद्ध हो जाने पर जिगर कोशिकाएं जो यकृत कोशिकाएं होती हैं क्या करती हैं, रक्त से बिलीरुबिन को ग्रहण नहीं कर पाती, ठीक है ना, अतः पीला बिलीरुबिन पूरे शरीर में फैल जाता है, ठीक है। अभी हमारी यकृत कोशिकाएं क्या करती हैं, यकृत कोशिकाएं हैं तो हम ब्लड से ये जो हमारी हीमोग्लोबिन जो, जो ब्रैकेट जो टूटी हुई जो आ, आ, हमारी विखंडित हीमोग्लोबिन है, इनको क्या करता है वहां से एब्जॉर्ब करके ब्लड से क्या करता है, ये पित्त के जरिए बाहर निकालती हैं। तो क्या करता है, जब वो डक्ट ग्लैंड, जब हमारी जो डक्ट सॉरी डक्ट जो है, बाइल डक्ट जो होती है, अगर वो अवरुद्ध हो जाती है या उसमें कोई प्रॉब्लम हो जाती है तो क्या करती हैं, ये उसको नहीं एब्जॉर्ब कर पाती हैं लीवर कोशिकाएं। तो क्या होता है, ये ये जो, जो टूटा हुआ आरबीसीज है ये हमारी पूरी ब्लड में फैलता रहेगा, तो क्या हो जाएगा, पूरे शरीर में फैल जाता है, जिससे हमारा क्या कहते हैं, अभी बिलीवर्डिन या बिलीरुबिन ये कलर पीला होता है, तो क्या होता है, हमारे ब्लड का रंग क्या हो जाता है, पीला हो जाता है, ठीक है, जिसे क्या कहते हैं, पीलिया रोग कहते हैं। इसमें त्वचा एवं आंखें पीली, मूत्र पीला एवं मल भी क्या हो जाता है, मल का रंग भूरा हो जाता है, ठीक है साथियों। तो ये आज हम, हम हमारा क्या रहा छोटी आंत के बारे में, जिसमें पैंक्रियाटिक जूस, ठीक है। अब हम आगे देखेंगे इसमें क्या, बाइल जूस, सॉरी बाइल तो हो ही गया हमारा 22। अब हम देख लेते हैं, अच्छा अब इसमें हमने दो पढ़ लिया, पैंक्रियाटिक जूस पढ़ लिया और क्या बाइल पढ़ लिया। तीसरा क्या है, क्या पढ़ा था हम लोग, आंतरिक रस पढ़ा था ना, इंटेस्टाइनल जूस। इंटेस्टाइनल जूस में देखिए साथियों क्या है, बेसिकली उसमें आ, तीन चार मैं आपको ओरली ऐसे समझा दे रहा हूँ। अच्छा यहीं पे देख लेते हैं, मैंने इसको शॉर्ट टेबलाइज फॉर्म में देख लिया है, आप देख लीजिए यहीं से। देखिए ये क्या चीज़ है, यहाँ पर यहाँ पे ये क्या, इसमें क्या है, यहाँ पे क्या है, ये है डाइजेस्टिव ग्लैंड्स या जूसेस, कौन कौन सी जूसेस निकलती हैं, ये आपको मिल रहा है पूरा, हाँ ठीक है, क्लियर हो रहा है ना, हाँ ठीक है। तो ये, ये जो कॉलम है इसमें कौन कौन सी ग्लैंड्स है या कौन कौन सी जूस सिक्रेट होती है, इसमें क्या है, यहाँ पे कौन सी एंजाइम सिक्रेट होती है, यहाँ पीएच वैल्यू दिया हुआ है, और यहाँ क्या है सबस्टेंसेस एक्टेड अपन, किस सबस्टेंस पे ये एंजाइम काम करता है, और ये है कि एंड प्रोडक्ट क्या बनाता है, और यहाँ है कि किसके द्वारा कंट्रोल होता है, ठीक है। तो इंटेस्टाइनल जूस तीसरा पार्ट, तो उसको हम बता दे रहे हैं, फटाफट देख लीजिए क्या है। इंटेस्टाइनल ग्लैंड में या इंटेस्टाइनल जूस में क्या होता है, इसमें देखिए पांच तरह की जो है एंजाइम निकलती है। कौन कौन सी, इरेप्सिन। इरेप्सिन का पीएच वैल्यू क्या होता है, 7.6 यानी अल्कलाई मीडियम होता है। ये सभी का मीडियम क्या होता है, अल्कलाई होता है, क्योंकि छोटी, छोटी आंत के पार्ट हैं, ठीक है ना। तो कौन, अब यहाँ पे क्या है, अभी ये इरेप्सिन एंजाइम क्या करती है, किस पर काम करती है, पॉलीपेप्टाइड्स को, पॉलीपेप्टाइड्स होती है उनको किसके ब्रेक में तोड़ करके किसमें कन्वर्ट करता है, एमिनो एसिड्स में, ठीक है।
दूसरा कौन सा एंजाइम आता है? लाइपेज। इसका भी पीएच मीडियम क्या होता है? क्षारीय होता है। और ये किसको ब्रेक करता है? फैट्स को। किसमें? फैटी एसिड्स एंड ग्लिसरॉल में, ठीक है। ये तीसरा मैं अभी बताता हूँ क्या है ये थर्ड वाला। तीसरा कौन सा एंजाइम निकलता है? सुक्रेज। इसकी पीएच वैल्यू क्या है? इसका भी मीडियम क्या होता है? क्षारीय होता है। और क्या करता है किसको? ये सुक्रोज, जिसको केन शुगर बोलते हैं ना, सुक्रोज को तोड़ता है, ब्रेक करता है, ब्रेकडाउन करता है इसका किसमें? ग्लूकोज एंड फ्रक्टोज में, ठीक है। आगे क्या है? चौथा एंजाइम निकलता है माल्टेज। इसका भी क्षारीय होता है। माल्टोज को किसमें, यानी कि माल्ट शुगर, माल्टोज को किसमें ब्रेक करता है? Glucose and glucose, two molecules of the glucose कह सकते हैं, ठीक है। पांचवा है लैक्टेज एंजाइम, ये भी क्षारीय होता है। और लैक्टोज, मिल्क शुगर को हम लैक्टोज बोलते हैं, ठीक है। तो किसको, लैक्टोज को किसमें ब्रेक करता है? ग्लूकोज एंड गैलेक्टोज में। और ये जो है, ये सभी चीज़ें किसके द्वारा कंट्रोल होती हैं? सिक्रेटिन हार्मोन, ठीक है। सिक्रेटिन हार्मोन निकलता है जो कहाँ से? म्यूकोसा ऑफ स्मॉल इंटेस्टाइन, छोटी आंत की जो म्यूकोसा एक लेयर होती है, म्यूकोस से, म्यूकोसा लेयर से म्यूकस निकलता है सिक्रेटिन हार्मोन, वही इन सब चीज़ों को किसको, erepsin, lipase, sucrase and maltase और लाइपेज को, सॉरी लैक्टेज को कंट्रोल करता है, ठीक है। तो ये तीसरा पार्ट रहा हमारी छोटी आंत का, ठीक है साथियों। तो अब आइए, ये हमने पढ़ लिया क्या, हाँ सॉरी, हाँ ट्वेंटी, ये ट्वेंटी थर्ड हम लोगों ने अमाशय पढ़ लिया, पैंक्रियाज पढ़ लिया और बाइल जूस पढ़ लिया, ठीक है। अब हम लोगों को क्या देखना है इसमें, आगे देखते हैं ट्वेंटी, हाँ अब हम लोग इसमें देख लेते हैं इसका शॉर्ट फॉर्म में, इसको समराइज वे में देख लेते हैं जरा सा, ठीक है। इसको समराइज में देख लेते हैं कि हमारी जो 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 भी चीज़ें ये रही हैं, हाँ आइए सॉरी, अब देखते हैं रासायनिक पाचन का सारांश। रासायनिक पाचन का सारांश हम छोटे फटाक से इसको देख लेते हैं क्या है। कार्बोहाइड्रेट्स का पाचन देख लीजिए, रासायनिक पाचन का सारांश फटाफट देख लेते हैं, इसको एक मिनट लगेगा। कार्बोहाइड्रेट्स का पाचन कहाँ कहाँ होता है देखिए, बस केवल कार्बोहाइड्रेट्स हम यहाँ देखेंगे। पॉलीसैकेराइड्स होती है तो इसका पाचन क्या है, मंड तथा ग्लाइकोजन मुख में होता है, ठीक है। डाइसैकेराइड्स की इसमें होती है, डाइसैकेराइड्स में क्या क्या आती हैं देखिए, पॉलीसैकेराइड में क्या होता है, मंड और ग्लाइकोजन, ठीक है। डाइसैकेराइड में क्या होता है, सुक्रोज एंड लैक्टोज। कहाँ पाचन होता है इसका, आमाशय में। और मोनोसैकेराइड का पाचन, मोनोसैकेराइड में कौन कौन होते हैं, ग्लूकोज एंड फ्रक्टोज, ये मोनोसैकेराइड्स हैं। साथियों ये क्वेश्चंस बहुत ही रिपीटिंग है, यहाँ से बहुत कंफ्यूजन होता है कि सुक्रोज क्या है, मोनोसैकेराइड है, डाइसैकेराइड है, ठीक है। लैक्टोज क्या है, मोनोसैकेराइड है, पॉलीसैकेराइड है, डाइसैकेराइड है, फ्रक्टोज, ग्लूकोज, यहाँ से क्वेश्चन बहुत बनता है, तो इसको आप कंफर्म कर लीजिएगा कि लैक्टोज क्या है, मोनोसैकेराइड है, फ्रक्टोज क्या है, मोनोसैकेराइड है, डाइसैकेराइड है, what ever that, ठीक है। ये क्लियर लिखा हुआ है, आप नोट्स बना के इसको बाकायदा कंफर्म कर लीजिएगा। इसका पाचन आमाशय में और ये मोनोसैकेराइड कहाँ, आंत में, ठीक है। माल्टोज किसमें कन्वर्ट होता है, ग्लूकोज में, किसकी प्रेजेंस में, माल्टेज नामक एंजाइम की उपस्थिति में माल्टोज कन्वर्ट होता है ग्लूकोज में, ठीक है। सुक्रोज, सुक्रेज नामक एंजाइम की उपस्थिति में फ्रक्टोज एंड ग्लूकोज में कन्वर्ट होता है। लैक्टोज, लैक्टेज या इन्वर्टेज एक एंजाइम होती है, लैक्टेज या इन्वर्टेज दो एंजाइम, इसकी प्रेजेंस में क्या होता है, किसमें लैक्टोज कन्वर्ट हो जाता है, glucose and galactose, galactose and glucose में, ठीक है। चलिए अब हम देखते हैं प्रोटीन का पाचन क्या होता है। प्रोटीन का पाचन आमाशय से शुरू होता है। ये भी आप यहाँ से भी क्वेश्चन बन सकता है, प्रोटीन का पाचन कहाँ से शुरू होता है। एमसीक्यू साथियों कोई भरोसा नहीं कि कहाँ से क्वेश्चंस बनाएगा, ठीक है, इसलिए जहाँ से पॉसिबिलिटी बनी है मैंने क्वेश्चन इसको क्रिएट करने का कोशिश किया है। प्रोटीन का पाचन कहाँ से होता है? आमाशय से शुरू होता है और छोटी आंत तक होता है। छोटी आंत के बाद प्रोटीन का पाचन नहीं होता है। ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि छोटी आंत में, छोटी आंत के बाद प्रोटीन का पाचन होता है नहीं, बड़ी आंत में दे दिया कि बड़ी आंत, बड़ी आंत में किसका पाचन नहीं होता है, उसमें दे दिया बाकी फैट्स वगैरह और भी किसी चीज़ का, उसमें प्रोटीन दे दिया। लिपिड्स का पाचन मुंह से शुरू होता है और छोटी आंत तक होता है, ठीक है। और न्यूक्लिक अम्ल का पाचन ग्रहणी से यानी ड्यूडेनम से प्रारंभ होता है और छोटी आंत तक खत्म होता है, ठीक है। अब आइए हम लोग देखते हैं पोषक पदार्थों का अवशोषण क्या है। डाइजेशन हमारा लगभग लगभग ओवर हो चुका है, ठीक है। बड़ी आंत में साथियों क्या है, आप किसी को कंफ्यूजन ना जाए कि बड़ी आंत में पाचन लगभग ना के बराबर होता है, केवल वहाँ केवल वहाँ पे क्या होता है, एसिमिलेशन होता है, ठीक है, स्वांगीकरण जिसे बोलते हैं। तो अब हम लोग देख लेते हैं, उसमें अगर कुछ रहेगा पाचन का सेंस कुछ बचा होगा तो हम लोग उसको भी देख लेंगे। अभी हम लोग देखते हैं क्या पोषक पदार्थों का अवशोषण, यानी जो जो चीज़ें पोषक पदार्थ जो जो हम हम लोग पाचन के बाद जो है डाइजेशन के बाद जो जो पोषक पदार्थ मिले हैं निकले हैं उनका अवशोषण कैसे होता है, इसको देख लेते हैं। आइए, आहार नाल से पोषक पदार्थों को शरीर की समस्त कोशिकाओं तक पहुंचाने का काम परिसंचरण तंत्र करता है, ठीक है ना। जो भी पोषक पदार्थ हम लोगों के भोजन में से मिला है, जो डाइजेस्ट होकर के जो ऑब्जॉर्व किया गया है, उसका परिसंचरण उसको हमारी आमाशय से कहाँ, हमारे पैर की नाखून वाली सेल्स तक, ठीक है, और हेड के सेल्स तक, यानी वो मतलब कहने का मतलब कि एंड पार्ट ऑफ द हमारी बॉडी के आखिरी सेल्स तक भी उसको पहुंचाने का काम कौन करता है, परिसंचरण तंत्र, सर्कुलेटरी सिस्टम। आहार नाल की छोटी आंत की श्लेष्मिका यानी म्यूकोसा के रसांकुर यानी विलाई क्या करते हैं, में उपस्थित रुधिर एवं लसिका कोशिकाएं। साथियों ये विलाई क्या होती हैं, यहाँ से भी क्वेश्चन बनता है। हमारी छोटी आंत में छोटी छोटी विलाइज बहुत ज़्यादा मौजूद होती हैं, ठीक है, वो फर लाइक एक, एक हेयर लाइक जैसे संरचना होती है, और वो क्या करती है, यही एब्जॉर्प्शन का काम करते हैं। जो हमारे भोजन में पोषक पदार्थ होते हैं ना, न्यूट्रिएंट्स होती हैं, उनको एब्जॉर्ब करने का काम करते हैं विलाई। उपस्थित रुधिर एवं लसिका कोशिकाओं यानी कैपिलरीज में पहुंचाया जाता है। इस क्रिया को भोजन का अवशोषण कहते हैं, ठीक है, बात समझ में आ गई। मनुष्य में दिन भर में लगभग आठ से नौ लीटर तक, यानी आठ से नौ लीटर तक में क्या है, डेढ़ लीटर पोषक पदार्थ तथा साढ़े सात लीटर जल, ठीक है, लवण एंड विटामिन्स, ठीक है, का अवशोषण होता है। देखिए टोटल कितना होता है अवशोषण दिन भर में, आठ से नौ लीटर, जिसमें कि लगभग वन पॉइंट फाइव लीटर यानी वन पॉइंट हाफ लीटर, डेढ़ लीटर के आसपास पोषक पदार्थ होते हैं और साढ़े सात लीटर के आसपास जल होता है, सॉल्ट होती है और विटामिन्स होती है, ठीक है, का अवशोषण होता है। मुख गुहा ग्रसनी यानी buccal cavity, oesophagus, pharynx and oesophagus में कोई अवशोषण नहीं होता। ये देखिए तीन पार्ट ये आपको याद रखना, ये भी क्वेश्चन बन, बन सकता है कि किसमें किसमें कोई अवशोषण नहीं होता है। मुख गुहा में, ग्रसनी में और ग्रासनली में कोई अवशोषण का काम नहीं होता है, लगभग नाइन्टी परसेंट। लेकिन पाचन सोचिए ये भी क्वेश्चन पूछता है कि पाचन, हमारे पाचन तंत्र में पाचन कहाँ से शुरू हो जाता है, तो हमारी बक्कल कैविटी मुख गुहा से पाचन शुरू होता है, कौन सी, टाइलिन नामक एंजाइम, ठीक है।
काम करना शुरू करती है किस स्टार्च पर, ठीक है, मंड में कन्वर्ट करती है, ठीक है। आइए, तो क्या होता है, लगभग 90 परसेंट अवशोषण क्षुद्रांत, क्षुद्रांत को छोटी आंत बोलते हैं ना, स्मॉल इंटेस्टाइन में में तथा शेष 10 परसेंट आमाशय, 10 परसेंट कहाँ आमाशय, ठीक है ना, एवं बृहदांत यानी बड़ी आंत में, ठीक है ना, लार्ज इंटेस्टाइन में होता है। आमाशय में केवल कुछ, आमाशय में क्या क्या कुछ जल, अल्कोहल, कुछ लवणों यानी साल्ट तथा औषधियों का अवशोषण यानी मेडिसिन जो हम लोग लेते हैं का होता है। इस प्रकार क्या है, बृहदांत में कुछ जल, आयनों एवं विटामिनों का अवशोषण होता है, ठीक है। किसमें, बृहदांत में, किसका, कुछ जल होती है उसमें वो, वो ऑब्जर्व करता है लार्ज इंटेस्टाइन, आयन और विटामिन्स, ठीक है। अब देख लेते हैं बृहदांत की बड़ी आंत, बृहदांत को बड़ी आंत भी बोलते हैं, इसके कार्य वगैरह देख लेते हैं, थोड़ा सा स्ट्रक्चर भी इसको हम अगर देखना चाहें तो इसमें देख लेंगे। आइए देखते हैं क्या है फंक्शंस ऑफ लार्ज इंटेस्टाइन। हम हम लोगों ने बहुत स्ट्रक्चर, मैंने उसको बहुत डिटेल में साथियों, चूंकि लेक्चर काफ़ी लंबा हो जाएगा, इसका तीसरा पार्ट ही होने जा रहा है, तो मेरी कोशिश है कि इसी पार्ट में इसको हम हम लोग डाइजेशन को कवर कर दें, ठीक है, की पॉइंट्स में जो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। तो आइए देखते हैं। छोटी आंत का शेषांत यानी इलियम, बड़ी आंत में छोटी आंत का जो शेषांत तीसरा पार्ट, तीन पार्ट होता है छोटी आंत में ना, duodenum, jejunum and ileum. Ileum को शेषांत बोलते हैं। तो जो उसका तीसरा पोर्शन है, लास्ट वाला पार्ट है छोटी आंत का, वो क्या होगा, बड़ी आंत के पहले वाले पार्ट में खुलेगा, ठीक है। तो बड़ी आंत में खुलता है जो लगभग 1.5 मीटर लंबा, बड़ी आंत हमारी कितनी टोटल टोटल लंबाई आंत की कितनी होती है, साढ़े सात मीटर लगभग मैंने बताया था, जिसमें छोटी आंत छोटी आंत की लंबाई छः मीटर होती है, बड़ी आंत की लंबाई लगभग डेढ़ मीटर बचेगा फिर। तो डेढ़ मीटर लंबा और छः से सात सेंटीमीटर मोटा होता है। और छोटी आंत हमारी कितनी मोटी है, तो ढाई सेंटीमीटर मोटी होती है, ठीक है ना। अब देखिए कितना मोटा है बड़ी आंत। आगे देखते हैं क्या है, मोटा होता है। इसके मुख्यतः तीन भाग होते हैं। अब देखिए तीन पार्ट उसके भी थे छोटी आंत के भी, तीन पार्ट इसके भी हैं ना। छोटी आंत के कौन कौन से थे, ड्यूोडेनम, ग्रहणी, जेजुनम, मध्यांत्र और इलियम जिसे शेषांत्र बोलते हैं। अब यहाँ पे तीन पार्ट इसके बड़ी आंत के कौन कौन से होते हैं, सीकम, कोलन तथा रेक्टम, हिंदी में मलाशय बोलते हैं। इन दोनों को सीकम और कोलन ही बोलते हैं, ठीक है। आप देखते हैं इसको हम काफ़ी डिटेल डिटेल में नहीं बता रहे हैं कि सीकम क्या होता है, कोलन क्या होता है, है ना, और रेक्टम क्या होता है। इसमें बड़ी आंत के जो मेन फंक्शंस हैं या इससे अगर जुड़ी कोई चीज़ें होंगी तो हम आपको बता देंगे, अगर आप कहेंगे तो इसको भी हम बता देंगे। देखिए एक्चुअली क्या होता है, सीकम क्या होता है, सीकम क्या होता है, पूरे शरीर की दीवार में जो है होता है ना, क्या होता है, ये म्यूकस जो है लसिका ग्रंथियां होती हैं इसके इसके दीवार में, ठीक है, लसिका ग्रंथियां होती हैं। और ये क्या करते हैं, इनकी दीवार में कुछ गांठें भी होती हैं, कुछ लसिका गांठें भी होती हैं, जिनमें लिम्फोसाइट्स नामक श्वेत रुधिराणु बनते हैं। किसमें, बड़ी आंत के सीकम वाली जो जो सीकम होता है इसकी वॉल में क्या लचका गांठें होती हैं, जहां से कि क्या होती हैं, जिसमें लिम्फोसाइट्स नामक श्वेत रुधिराणु व्हाइट ब्लड सेल्स बनती हैं, ठीक है। व्हाइट ब्लड सेल्स क्या करती हैं हमारी बॉडी में, क्या करती हैं, जर्म्स को, बैक्टीरिया को किल करती हैं, ठीक है ना, ठीक है। और इसी से अपेंडिसाइटिस जो हो, जो, जो होता है बड़ी आंत में ही, बड़ी आंत का ही पार्ट है अपेंडिक्स, ठीक है ना। चलिए आगे देखते हैं। पूरे सीकम की दीवार की श्लेष्मिका में लसिका लसिका ग्रंथियां होती हैं, यद्यपि इसकी दीवार में कुछ लसिका गांठें, देखिए वही चीज मैं बता रहा हूं ना, सॉरी लसिका गांठें भी होती हैं। ये है ट्वेंटी फोर एंड हाँ आगे यहाँ से फिर नेक्स्ट भी होती हैं, <coughs> सॉरी, जिनमें लिम्फोसाइट्स नामक श्वेत रुधिराणु बनते हैं और फिर यह हमारी आहार नाल का एक निश्चित निष्क्रिय अवशेषी भाग होता है। कौन? अपेंडिक्स की बात चल रही है, ठीक है ना। छोटी आंत से प्रतिदिन लगभग डेढ़ लीटर काइम बृहदांत में पहुंचता है, ठीक है ना। देखिए कितना, छोटी आंत से लगभग कितना, डेढ़ लीटर, 1.5 लीटर क्या काइम समझ ही रहे हैं ना, अधपचा भोजन जिसका खूब चर्निंग हुआ पेरिस्टालसिस ना मूवमेंट के थ्रू, ठीक है, खूब उसका चर्निंग एकदम लुगदी जैसा बन गया है, वो डेढ़ लीटर के आसपास किसमें पहुंचता है, बड़ी आंत में पहुंचता है। काइम में क्या होते हैं, कार्बोहाइड्रेट्स के अवशेषों के, कार्बोहाइड्रेट्स मान लीजिए कुछ पोर्शन ऐसा है कार्बोहाइड्रेट जो नहीं पच पाया है तो उसी को अवशेष बोलते हैं, जो चीज़ें छूट जाती हैं बच जाती हैं उसको अवशेष बोलते हैं। तो अवशेषों के किण्वन यानी फर्मेंटेशन से क्या होता है, हाइड्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड तथा मीथेन गैस बनती है। और जब ये कार्बोहाइड्रेट्स पूरी तरह से डाइजेस्ट नहीं हो पाते हैं छोटी आंत में, जब ये बड़ी आंत में कार्बोहाइड्रेट्स पहुंचते हैं तो क्या होता है, उनका फर्मेंटेशन होता है। कार्बोहाइड्रेट से तो जरूर शुगर है, जाहिर सी बात है फर्मेंटेशन होगा। तो जब फर्मेंटेशन होता है तो इसकी फर्मेंटेशन से क्या होता है, जानते हैं फर्मेंटेशन में क्या, वो टोटली पूरी तरह से उसका वो, वो पचता तो है नहीं फर्मेंटेशन किण्वन की प्रक्रिया में कोई भी चीज़, तो क्या बनेगा, हाइड्रोजन गैस बनेगी, कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन गैस बनती है। इसी दशा को बदबूदार गैसी दशा अथवा क्या फ्लॉट्स, ठीक है ना, फ्लैटस कहते हैं, ठीक है, फ्लैटस, फ्लैटस समझ रहे हैं ना, गैस की अवस्था जब होती कब। <laughs> आगे देखिए, इसी प्रकार काइम में उपस्थित अमीनो अम्लों का विघटन जीवाणु वसी अम्लों में, जब अगर उसमें काइम में अगर अमीनो एसिड भी अगर पच बच गया है, ठीक है, नहीं डाइजेस्ट हुआ है, तो क्या होगा, इसका विघटन नहीं, इसका डाइजेशन क्या होगा, इसका ब्रेकिंग किसमें होगा, जो बैक्टीरिया होते हैं क्या करते हैं, वसी अम्लों को हाइड्रोजन सल्फाइड, कार्बन डाइऑक्साइड तथा एमाइंस, एमीन्स में करते हैं, एमाइंस में करते हैं, एमीन्स या अमाइंस कुछ भी में करते हैं। इन्हीं सब पदार्थों के बनने से हमें क्या होती है, खट्टी ढकार एवं गैसी गैस की समस्या होती है। बात समझ आ गई। देखिए अगर आपकी डाइजेशन में अगर एमिनो अम्लों का डाइजेशन नहीं हो रहा अच्छी तरह से, तो बैक्टीरिया क्या करेंगे, उनका ब्रेकिंग करेंगे, ठीक है, उनको ब्रेक डाउन करेंगे और ब्रेक करके किस में कन्वर्ट कर देंगे, हाइड्रोजन सल्फाइड, जान ही रहे हैं खुद ही कितनी वो फ्लेमेबल गैस है, है ना, कार्बन डाइऑक्साइड एमीन्स में कन्वर्ट होंगे तो क्या होंगे, हमको खट्टी डकार, गैस की समस्या, सारी समस्याएं बनेंगी। आगे क्या है, एमीन्स, इंडोल एवं स्केटोल होती हैं। कौन, एमीन्स, मल की दुर्गंध इन्हीं के कारण होती है, एमीन्स के कारण ना। पित्त की बिलिरुबिन रंगा का ये जीवाणु, ठीक है, एक बैक्टीरिया है जो वही किसको कार्बो इसको अमीनो अम्लों को जो तोड़ता है, ठीक है, तो क्या करता है, बिलिरुबिन रंगा का ये जीवाणु अर्थात कोलन में अनेक विघटनकारी बैक्टीरिया, सहजीवी सहजीवी जीवाणु, ठीक है ना, सिम्बियोटिक बैक्टीरिया होते हैं, सिम्बियोटिक समझते हैं ना, जो क्या करते हैं, जहां होते हैं वो उसको कुछ लाभ पहुंचाते हैं और कुछ अपने लाभ लेते हैं उससे, यानी जिस होस्ट सेल में रहेंगे उससे कुछ अपने लाभ लेंगे और ये कुछ उसको लाभ पहुंचाते हैं होस्ट सेल को, ठीक है। होस्ट सेल समझ रहे हैं ना, जिसकी जिस सेल के अंदर, जिस पैरासाइट, जिस परजीवी के अंदर ये जिस बॉडी पे ग्रो करते हैं, जिस बॉडी के अंदर ग्रो करते हैं उसको होस्ट सेल बोलते हैं। तो क्या हो गया, आगे, हाँ, सिम्बियोटिक बैक्टीरिया होते हैं जो कुछ विटामिनों का संश्लेषण करते हैं तथा काइम के उन पोषक तत्वों का किण्वन करते हैं, फिर फर्मेंटेशन करते हैं जिनका क्षुद्रांत में यानी छोटी आंत में पाचन या अवशोषण नहीं हो पाता है, ठीक है। मैं बता रहा हूँ ना कि जिसका पाचन अगर नहीं हो पाएगा तो ये उसी का क्या करते हैं, फर्मेंटेशन करते हैं। अब देख लेते हैं आगे, फिर से हम यहाँ से इसको कोरिलेट करेंगे। बिलिरुबिन रंगा का ये जीवाणु क्या करता है, सरल रंगाओं यानी स्टर्कोबिलिन एंड यूरोबिलिन में विघटित विघटन करते हैं तथा मल का भूरा रंग इन्हीं रंगाओं के कारण होता है। जो हमारा जो मल फीसेस होती हैं उसका जो कलर ब्राउन होता है वो इसी किसके कारण, स्टर्कोबिलिन और यूरोबिलिन के कारण होता है। आगे देखिए, बृहदांत यानी बड़ी आंत में कोई पाचक एंजाइम नहीं होता, ये भी आपको नोट करके रखना है कि बड़ी आंत में कोई पाचक एंजाइम नहीं होता है। जैसे हमारे मुंह उसमें किसमें हमने पढ़ा था किसमें, बाइल में ना, बाइल जूस में भी, पित्त रस में भी, पित्त में कोई आ, क्या पाचक एंजाइम नहीं होता है, फिर भी वो किसके लिपिड्स के पाचन में बहुत हेल्प करता है, ठीक है ना। चलिए आगे देखते हैं, अवशोषण मल, अवशोषण मल का निर्माण तथा मल त्याग क्या है, देख लेते हैं इसको थोड़ा सा फटक से। बृहदांत में कायम तीन से दस घंटे तक, ठीक है, तीन से लेकर के दस घंटे तक रुक रुका रुक सकती है, जिसमें जल होता है तथा कुछ लवण तथा जीवाणुओं द्वारा संश्लेषित विटामिनों जैसे के एंड बी कॉम्प्लेक्स, ठीक है, विटामिन के और बीटा बी कॉम्प्लेक्स का मोस्टली होते हैं, जिनके होने के चांसेस होते हैं, का अवशोषण करके कोलन की श्लेष्मा म्यूकोसा में क्या होता है, म्यूकस में 90 परसेंट जल जिसमें होता है, रक्त में पहुंचा देती है, का अवशोषण करके क्या होती है। अब देखिए यहाँ से भी क्षुद्रांत से देखिए यही चीज़ें हैं, यह विटामिन के और विटामिन बी और भी चीज़ों का जो बैक्टीरिया होते हैं जीवाणु द्वारा संश्लेषित, जो अगर ये संश्लेषण करते हैं तो इनका अवशोषण करके कोलन की श्लेष्मा जो म्यूकस होती है वो क्या होती है, ब्लड में इसको पहुंचा देती है, ठीक है। आगे क्या होता है, काइम का शेष भाग क्या होता है, काइम का शेष भाग अर्ध ठोस मल यानी जिसको फीसेस बोलते हैं ना, अर्ध ठोस होता है, का रूप ले लेता है। ज्यों ही मल कोलन में मल कोलन से मलाशय में पहुंचता है, एक प्रतिवर्ती क्रिया के रूप में मल त्याग यानी डिफिकेशन की इच्छा होने लगती है, ठीक है। सामान्यतः लगभग डेढ़ सौ one fifty to two hundred M L मल का त्याग प्रतिदिन होता है, ठीक है। पीजीटी टीजीटी वगैरह में ये कभी ये सब पैरा मीन्स जो ये आपकी जो ये पैरामीटर्स हैं, जो डेटाज हैं, ये कभी कभी ये भी स्टैटिकल डेटा डेटा पूछ लेता है, ठीक है। अब आइए देख लेते हैं कॉन्स्टिपेशन, मलबंद या कब्ज जिसे बोलते हैं, बहुत लोगों को समस्या ये होती है इसकी, ठीक है। देख लेते हैं क्या है। बड़ी आंत में कायम के पीछे खिस खिसकने की दर, कायम का क्या होता है, बड़ी आंत में कायम के पीछे खिसकने की दर कम हो जाने से इसमें सूखे व कड़े मल का संचय हो जाता है, इसी को हम क्या कहते हैं, कब्ज कहते हैं या कॉन्स्टिपेशन कहते हैं, ठीक है। और ये किसके किसकी वजह से होता है, ये जिनकी डेली रूटीन सही नहीं होती है उनको ये हो समस्या होने का ये अक्सर चांसेस होता है। अब ये तो हो गया तो कॉन्स्टिपेशन, दूसरा देख लेते हैं डायरिया, अतिसार या दस्त, ये जस्ट इसका उल्टा होता है। कब्ज के विपरीत, देखिए कब्ज के विपरीत है ना, यह बड़ी आंत में कायम के जल्दी जल्दी पीछे खिसकने खिसक जाने से होता है, या आंत में वायरस तथा जीवाणुओं द्वारा संक्रमण वायु द्वारा, संक्रमण द्वारा या चिंता के कारण भी होता है, यानी डायरिया जिसको जल्दी जल्दी अगर मीन्स लूज मोशन या जैसी शिकायत अगर हो रही है बिना किसी इन्फेक्शन के, ठीक है, या कभी कोई जीवाणु का इन्फेक्शन या वायरस का इन्फेक्शन हो जाता है तो क्या होता है, और कभी कोई चिंता भी अगर कभी बहुत ज़्यादा टेंशन किसी चीज़ की हो जाए तो भी आपको क्या लूज मोशन जैसी शिकायत मिल सकती है, ठीक है। अगला पॉइंट देखते हैं एसिमिलेशन। साथ ही हम लोग इसको खत्म ही कर देते हैं आज, ठीक है ना, थोड़ा सा लेक्चर लंबा हो तो क्या, लेकिन इसको फिनिश करते हैं, जब ज़्यादा इसमें बचा है नहीं, लेकिन थोड़ा बचा होगा साथियों, चलिए देखते हैं। एसिमिलेशन देख लेते हैं क्या है। स्वांगीकरण, ठीक है, रुधिर प्लाज्मा में उपस्थित पदार्थ, रुधिर के ब्लड प्लाज्मा में उपस्थित पदार्थ जैसे क्या, glucose, lipoproteins, fatty acids, glycerol, phospholipids, cholesterol, amino अम्ल, यूरिया, जल, लवण, विटामिन्स, नाइट्रोजनिस सॉरी नाइट्रोजनस समाक्षार में से यूरिया को केवल वृक्क कोशिकाएं ग्रहण करती हैं। जो हमारी किडनी की जो सेल्स होती हैं केवल उसमें से हमारी जो ब्लड प्लाज्मा में इतनी चीज़ें देखिए मिक्स रहती हैं, क्या ग्लूकोज, लाइपोप्रोटीन, सारी चीज़ें इतने हैं, इसमें से केवल केवल और केवल जो यूरिया होती है ना उसको एब्जॉर्ब करती है कौन, किडनी की सेल्स करती हैं। अन्य पदार्थों को शरीर की सभी कोशिकाएं अपने अपने उपापचय यानी मेटाबॉलिज्म के रूप में कच्चे माल के रॉ मटेरियल के रूप में ग्रहण करती हैं। कोशिकाओं में पहुंचते हैं ये पदार्थ कोशिका द्रव्य के ही अंश बनकर यानी साइटोप्लाज्म के ही अंश बन जाते हैं, बनकर इसमें विलीन हो जाते हैं, उसमें पूरा डिजॉल्व हो जाते हैं, ठीक है ना, पता नहीं फिर उनको सेपरेट नहीं कर सकते, अलग नहीं कर सकते। इसी को पदार्थ का स्वांगीकरण कहते हैं, यानी कि कह सकते हैं कि ब्लड प्लाज्मा में से न्यूट्रिएंट्स चीज़ों का जो न्यूट्रिएंट्स हमारी हैं उसका क्या हमारी मेटाबॉलिज्म के थ्रू क्या कोशिकाओं के साइटोप्लाज्म के द्वारा उनको अपने में मिला लेना ही, यानी उसको सिमुलेट कर लेना, मिला लेना ही क्या करता है, स्वांगीकरण कहलाता है, ठीक है। स्वांगीकृत पदार्थों को क्या कहते हैं, कहते हैं मेटाबोलाइट्स। स्वांगीकृत पदार्थ जो होती हैं जिसको उसमें साइटोप्लाज्म में यानी कोशिका द्रव्य में मिला लिया गया उसको मेटाबोलाइट्स कहते हैं, ठीक है। अब आइए आगे देखते हैं क्या इसमें कुछ पॉइंट्स है और आगे देख लेते हैं। हाँ साथियों ये चीज़ है। अच्छा अभी हम इसको देख लेते हैं थोड़ा सा, एक लेक्चर वो छोटा सा लगेगा, इसमें हम आगे देख लें यहाँ पे वन लाइनर के फॉर्म में, हाँ देख लेते हैं। हाँ आइए अब इसको हम लोग देख लेते हैं, ये चीज़ें इसके साथ हैं। हम्म, आइए हम लोग देखते हैं थोड़ा सा कुछ नोट्स साथियों। इसके अलावा कुछ हमने वन लाइनर मैंने नोट्स बनाया जो एग्जाम में जिसके जहाँ से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। ये डाइजेशन, न्यूट्रिशन डाइजेशन से रिलेटेड चैप्टर है, उसको आपने पढ़ा भी है थ्योरी में, फिर भी मुझे लगा कि एक बार इसको पॉइंट आउट कर देना चाहिए, तो फटाफट इसको मैं पढ़ा देता हूँ, समझा भी देता हूँ हिंदी में क्या है। इंग्लिश में नोट्स लेकिन मैं हिंदी में इसको बताता हूँ। देखिए क्या है नोट्स में, stomach is a chief site of protein digestion, यानी प्रोटीन का डाइजेशन जो है कहाँ होता है, खासतौर से स्टमक में होता है, आमाशय में होता है। ये सीधा क्वेश्चन पूछा सकता है कि प्रोटीन का पाचन खासतौर से कहाँ होता है, तो सीधा आमाशय में। The total achlorhydria Achlorhydria, total hydria means lack of HCl secreted into stomach. अगर स्टमक में, स्टमक में क्या है, अगर एकदम बिल्कुल एचसीएल नहीं सिक्रेट हो रहा है, अगर एचसीएल बन ही नहीं रहा है, तो उसको क्या बोलते हैं, एक्लोरोहाइड्रिया बोलते हैं उस कंडीशन को, ठीक है। आगे क्या है, इमल्सिफिकेशन क्या है, is the breaking of large fat droplets into fine emulsion by bile juice of liver. Liver के बाइल जूस द्वारा जो फैट के जो बड़े-बड़े ड्रॉपलेट्स हैं उसका फाइन और छोटे-छोटे, अ, इमल्सन, इमल्सन मैंने बोला ना, दो चीज़ों को मिलाते हैं तो जो नहीं मिल पाते उनको इमल्सन कहते हैं, ठीक है। छोटी-छोटी बूंदों में ड्रॉपलेट्स में तोड़ना ही क्या कहलाता है, इमल्सिफिकेशन, ठीक है। तो ये किसके द्वारा होता है इमल्सिफिकेशन, बाइल जूस के द्वारा, जो लीवर के द्वारा सिक्रेट होता है, ठीक है। ये भी आपको जानना है। आगे क्या है, द सिक्रीशन ऑफ बोथ किसका, Brunner's gland occur mostly in duodenum. अब देखिए क्वेश्चन पूछा है, इस नाम से पूछ लेगा कि ब्रूनर्स ग्लैंड कहाँ पाई जाती है, तो यहाँ से क्वेश्चन आपको बनेगा कि ड्यूोडेनम में, इसलिए मैंने इसको ये पॉइंट को लिया है, ठीक है। यहाँ से यही क्वेश्चन बनाने का पर्पज से कि ब्रूनर, ब्लू, ब्रूनर्स ग्लैंड कहाँ पाई जाती है, तो ड्यूोडेनम में। And crypts of Lieberkuhn are collectively known as the intestinal juice और स्योकस और एंटेरिकस, ठीक है। इंटेस्टाइनल जूस को स्योकस और एंटेरिकस भी कहते हैं। अब देखिए इसको किसको, ब्रूनर्स ग्लैंड यानी से निकलने वाले, ड्यूोडेनम से निकलने वाले जो ब्रूनर्स ग्लैंड है और लीवर कुहन से निकलने वाले जो।